नमस्कार आप देख रहे हैं दा एंगल और मैं हूँ आपके साथ नीतू शर्मा लोगसबा चुनाओं में इस बार राजस्तान के रण में भाजपा के चार केंद्रे मंत्री उत्रे हैं हालांकि इस बार इनकी रहा आसान नहीं होने वाली है इन में से एक केंद्रे मंत्री ऐसे भी है जिनका टिक्ट ही काट दिया गया है देखिए हमारे इस खास रिपोर्ट में राजस्तान में लोगसबा चुनाओ रण रहे हैं भाजपा के केंद्रे मंत्रीों की इस्थिती कमजोर है एक मंत्री सीयार चौधरी को तो टिकेट ही नहीं दिया गया लोगों में उनके प्रती आक्रोश है ये कहना है राजिस्थान के मुख्य मंत्री अशोग घैलोत का सीयम घैलोत ने कहा कि राज्ये में लोगसबा का चुनाव लड़ रहे मोती सरकार के सभी चारों कींद्रिय मंत्रियों के हालत खसता है और लोगों उनसे नाखुश है घैलोत ने कहा कि अभी इस्थिती ये है कि भाज्यपा के कींद्रिय मंत्रियों के हालत खराब है सारे मंत्रियों की इस्थिती ऐसी है कि वो ना तो घर के है ना घाट के और लोगों में उनके प्रती आखरोश पनब चुका है क्या कारण है पांच साल में ही लोग इनसे इतने नाराज हो गए जब कि ये चारो तो मंद्री नए है ऐसे में मुख्यमंद्री अशोग घैलोद ने भाजपा के कारेशेली को खेड़ते हुए आम जनता से कॉंग्रेस के समर्थन में वोट करने की अपील भी की क्या बार, भी क्या जनता है जनता है, झाम, बार, बार, भी जह झाल, पी कपील ने दोग्व्यमंद्री ने जे लोग जे टो वेख हो वोग्यमंद्री ये रहाँ की आम जया पिए रहाँ है